गुड मॉर्निंग क्लास आज हम पढ़ेंगे द्वादशा पाठः, बारहवां पाठ, जिसका नाम है विद्याधनम। इसका अर्थ है विद्या के महत्व के बारे में बताया गया है। इस, इन श्लोकों में क्या किया गया है? विद्या के महत्व के बारे में बताया गया है। फ़र्स्ट श्लोक है हमारा, पहला श्लोक है, न चौर हार्या न च राज हार्या न भृतभाज्य न च भारकरी व्यये कृते वर्धत एव नित्या विद्याधन सर्वधन प्रधानम। इसका अर्थ है विद्या रूपी धन चोरों द्वारा चुराने योग्य नहीं है, न चौर हार्या न च राजहार्या। विद्या रूपी धन चोरों द्वारा चुराने योग्य नहीं है, न राजा इसे छीन सकता है, न चोर इसे चुरा सकता है, न भाई के द्वारा बांटने योग्य है और न भार बांटने वाला है। यह खर्च करने पर बढ़ता ही जाता है। विद्या रूपी धन सभी धनों में प्रधान है, श्रेष्ठ है। ठीक है, विद्या रूपी धन को न चोरों द्वारा चुराया जा सकता है, न राजा के द्वारा छीना जा सकता है, न भाई के द्वारा बांटने योग्य है और न भार बांटने योग्य है। यह खर्च करने पर बढ़ता ही जाता है। विद्या रूपी धन सभी धनों में प्रधान या श्रेष्ठ है। दूसरा श्लोक है हमारा, विद्या नाम नरस्य रूपमधिक प्रच्छगुप्तः धनम। विद्या भोगकरी यशः सुखकरी विद्या गुरुणा गुरुः। विद्या बंधुजनौ विदेशगमने विद्या परादेवता। विद्या राजसु पूज्यते न ही धन। विद्या विहीनः पशुः। इसका अर्थ है विद्या ही मनुष्य का वास्तविक सौंदर्य, वास्तविक या सौंदर्य। विद्या ही मनुष्य का वास्तविक रूप या सौंदर्य है। यह गुप्त धन है। विद्या भोग उपलब्ध कराने वाली है तथा प्रसिद्ध है और सुख प्रदान करने वाली है। विद्या विदेश गमन के समय मित्र है। विद्या सबसे श्रेष्ठ देवता है। राजाओं में विद्या पूजी जाती है। धन नहीं धन नहीं, विद्याहीन व्यक्ति पशु के समान है। ठीक है, इसका अर्थ है कि विद्या ही मनुष्य का वास्तविक रूप है या सौंदर्य है। यह गुप्त धन है। विद्या भोग उपलब्ध कराने वाली है तथा प्रसिद्ध और सुख प्रदान करने वाली है। विद्या विदेश गमन के समय मित्र है, सबसे श्रेष्ठ देवताओं, देवता है। राजाओं में विद्या पूजी जाती है, धन नहीं, राजाओं में विद्या को पूजा जाता है, धन नहीं, विद्याहीन व्यक्ति पशु के समान है। तीसरा श्लोक है हमारा कि यूरहा न विभूषयन्ति पुरुष हरा न चंद्र उज्ज्वला, न स्नान न विलेपान न कुसुम नलंगता मूर्धजा। वणीयकः समलंकरोति पुरुष या संस्कृता धर्यते। क्षीयन्ते अखिलभूषणानि सन्तः वाग्भूषण भूषणम। इसका अर्थ है चंद्रमा के समान बाजूबंद, चंद्रमा के समान उज्जवल हार स्नान, सुगंधित द्रव्य, फूल और सजाए हुए बाल आदि मनुष्य को सुशोभित नहीं करते हैं, बल्कि एक संस्कार युक्त धारण की हुई वाणी ही मनुष्य को अलंकृत करती है। अन्य सभी आभूषण नष्ट हो जाते हैं, परंतु वाणी रूपी आभूषण कभी नष्ट नहीं होता है। ठीक है। बाजूबंद चंद्रमा के समान उज्जवल, हर स्नान, सुगंधित द्रव्य, फूल और सजाए हुए बाल आदि मनुष्य को सुशोभित नहीं करते हैं, बल्कि क्या है, एक संस्कार युक्त धारण की हुई वाणी ही मनुष्य को अलंकृत करती है। अन्य सभी आभूषण को नष्ट, अन्य सभी आभूषण नष्ट हो जाते हैं, परंतु वाणी रूपी आभूषण कभी नष्ट नहीं होता है। ठीक है? चौथा श्लोक है हमारा, विद्या नाम नरस्य कृति रतुला भाग्यक्षे चरस्यः। धेनुः कामधुआ रति विरहे नेत्र तृतीया च स। सत्कार्यता कुलस्य महिमा रत्ने वृणा भूषणम। तस्मान् मुक्षपेप सर्व विषया विद्या अधिकार कुरु। इसका अर्थ है, विद्या मनुष्य की अनुपमा, विद्या मनुष्य की अनुपमा अपार कृति प्रसिद्ध है। मनुष्य, विद्या मनुष्य की अनुपमा अपार कृति या प्रसिद्ध है। बुरे समय में सहारा समान है। यह मनुष्य का तीसरा नेत्र है। विद्या सम्मान का केंद्र है, कुल की महिमा है, बिना रत्नों का आभूषण है। इसीलिए अन्य सभी विषयों को छोड़कर विद्या पर अधिकार कीजिए, अर्थात ज्ञान आर्जन कीजिए। ठीक है, एक बार दोबारा बता रही हूँ। पहले श्लोक का अर्थ है, विद्या रूपी धन चोरों द्वारा नहीं चुराया जा सकता है, राजा इसे छीन नहीं सकता है, भाई के द्वारा बांटने योग्य है और न भार बांटने वाला है। यह खर्च करने पर बढ़ता ही है। विद्या रूपी धन सभी धनों में प्रधान है, श्रेष्ठ है। दूसरा श्लोक का अर्थ है, विद्या ही मनुष्य का वास्तविक रूप या सौंदर्य है। यह गुप्त धन है। विद्या भोग उपलब्ध कराने वाली है तथा प्रसिद्ध और सुख प्रदान करने वाली है। विद्या विदेश गमन के समय मित्र है। विद्या सबसे श्रेष्ठ देवता है। राजाओं में विद्या पूजी जाती है, धन नहीं। विद्याहीन व्यक्ति पशु के समान है। तीसरे श्लोक का अर्थ है, बाजूबंद चंद्रमा के समान उज्जवल हार, स्नान, सुगंधित द्रव्य, फूल और सजाए हुए बाल आदि मनुष्य को सुशोभित नहीं करते हैं, बल्कि एक संस्कार युक्त धारण की हुई वाणी है, मनुष्य को अलंकारित, अलंकृत करती है। अन्य सभी आभूषण नष्ट हो जाते हैं, परंतु जो वाणी होती है, वाणी रूपी आभूषण कभी नष्ट नहीं होता है। चौथा श्लोक का अर्थ है हमारा, विद्या मनुष्य की अनुपमा अपार कृति प्रसिद्ध है, बुरे समय में सहारा समान है, यह मनुष्य का तीसरा नेत्र है। विद्या सम्मान का केंद्र है, कुल की महिमा है, बिना रत्नों का आभूषण है। इसीलिए अन्य सभी विषयों को छोड़कर विद्या पर अधिकार कीजिए, अर्थात ज्ञान अर्जन कीजिए। ठीक है, थैंक यू.